ओई राधा मम्मी जी बता रहे थी तेरी तब्या छीक नहीं क्या हो गया राधा तुझे मंदर्जन, मैरी तब है ठीक मेरी ये तो तेरी आगो बता रहे है मुझे राधा कहीं तुझे बाड़ा? मैं मानती हूँ श्लोप के प्यार को भूलाना मुश्किल है पर सौपनिल तुभारा पती है, राधा उसने भी तो तेरे प्यार के लिए अपना परिवार छोड़ दिया था और आज उसे तुम्हारी जरुवत है राधा राधा, तुम जितनी जल्दी श्लोक के प्यार को भुला दो उतना ही ये तुम्हारे लिए भी अच्छा है और इस परिवार के लिए भी पमी, तुम थोड़ी दे प्रेसेस के पास रहो, मैं अभी आती हूँ श्लोक तो बाबा की कम्रे में चला गया, और क्या गुरो श्लोक को पता चल जाएगा कि मैं जूट बोल रहे थी बाबा तबद केसी आपके? मैं बिल्कु ठीक हूँ बेटा बाबा को तो कुछ नहीं हुआ यह पिर राधा ने मुझ से चूट के बोला पर तुम आफिस से जल्दी कैसे आगे? कोई काम नहीं आफिस में? नहीं बाबा वो बात नहीं है तरसल मैं बाबा? आरे शलोक तुम आभी गए? बाबा मैंने शलोक को बिलाय था वो स्वपनिल घर पर नहीं है और संदी भया भी कहीं बाहर गय है तो मैंने सुचा आपकी देख़ाल करने के लिए कोई तुछ चाहिए नहीं राधाज इसमेश लोक को तकलीव देने की क्या ज़रूरत तुम भी इतने चिंता मत करो मेरे अपना ख्याल रोखो समीता बता रही थी तुम्हारी तब्यद ठीक नहीं देखो राधा मैंने तुम्हें पहले भी कहा आज भी कह रहा हूँ मेरे लिए इतना स्ट्रेस लेने की कोई ज़रूरत नहीं राधा तुम्हें क्या हुआ वो थोड़े से थकान है लेकिन बाबा आई सबसे ज़्यादा फिकर करती है आपकी इसलिए मैंने सोचा यह अच्छी बात है इस बरिवार के सब लोग इए दूसरे की बहुत फिकर करती है लेकिन तुम अपना ख्याल जरूर रखना अब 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 दबाए स्मार्ट मूव रहा तो तुमने बहाने से श्लोग को घर बुला लिया है ताकि श्लोग को मुझसे बचा सको अब आएगा मज़ा है खेल में श्लोग तुमने भाटिया से बात किए बाबा आप बिजनेस की चिंता मत कीजिए मैंने बात कर लिया है सब को समा लिया है बाबा मैं लौकी का जूस लिया दी वम्मी ने बना कर रखा है पहाने से मुझे घर बुलाने की क्या वज़ा हो सकती है राधा अब ऐसा क्यों करेगी जरूर कोई बात है क्या हुआ है उसे क्या हुआ है ऊचिए प्रूर क्योंच क्याद है क्या बात क्या है बात क्या है डिया मंदिरा, अच्छा वा तुमने अविनाश के लिए व्रत रखा, वो भी बिना अन और बिना जल को क्रहन किये वे, आई, अविनाश मेरे पती है, और अगर ऐसा करने से, उनकी और इस परिवार की मुश्किलें खत्म होती है, तो मैं एक व्रत तो क्या, कई व्रत रख सकती हूं व्रत तो मेखना ने भी रखा है, अब तुम लोग देखना, इस घर का भला होगा ही होगा मुझे तो चक्कर भी आ रहे है, यहाँ तो पकड़ने भाला भी कोई नहीं, अई, भूप के बारे तो मेरी जान दिख ली जा रही है यह बगवान, अब तुम ही बता, कर तो क्या करूँ अरे मंदरा, यह क्या है, पंड़ जी ने कहा था ना, अरे हाँ, मैं तो भूली कहा था, वैसे पंड़ जी ने जो जो कहा है ना, वो पूरा करने में तो सारी जिन्दगी निकल जाएगी इसा नहीं है, अबिनाश, हम साथ मिलकर करेंगे, तो सारी चीज़ें पूरी हो जाएगी यह बात भी सही है, ऐसे मैं भी कितना खुशनसीब हो ना, मेरी दोनों पत्निया मेरे लिए वरत रख रही है, कमाल है पंडित की तो ऐसी के तैसी, मेगना, क्या दमाग पाया है तुमने, वरत भी नहीं टूटा, और तुम भूकी भी नहीं रही विल्बुरी खारी तुम तुम आ गए भूक के मरी नहीं तो जहान निकली जा रही थी यह सुपारी यह वो पंड़ी था था गादा ना वही तुम मैने बिल्कुल वरत नीत उड़ा है भली मैं मर क्यों नहीं जाओ लेकिन जब तक सुरज नहीं ठलता तब तक ना तो मैं अन का एक दाना खाऊंगी और ना ही मैं पानी की एक बूंद प्यूंगी हाँ देखा, देखा, खाले पेट के डकार मुझे यकीन नहीं हो रहा है मेगना कि तुम इतनी बदल गई हो हाँ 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 मैता वह तो तुम्हारी वज़े से सच अविनाश सिर्फ तुम्हारे प्यार की वज़े से हाँ पोल खुलते खुलते बच गई हाँ, मेरा प्रत्र टूड़िया पर मैं उस चुडेल का प्रत्र भी टिकनी नहीं दूगी रदा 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 तुम यहां कैसे? अरे तुम ही ने तो कहा था कि घर पर आते रहा करो तो इसलिए मैं आ गई आक्सली आई और मैं शॉपिंग गई थे और मुझे तुमसे बात करनी थी इसलिए आई घर चले गई और मैं यहां आ गई अरे आई को भी साथ लाना था कहा ना? मुझे तुमसे बात करनी थी अब आई के सामने थुट ना कर सकती हो ऐसी क्या बात थी? मैं तुम्हारे ले कुछ लाई हूँ So sweet Thank you नहीं नहीं यह नहीं यह तुम्हारे लिए काफी माध। अब रोज सुबे काफी पीते हुए, तुम मुझे देखना और मैं इस तस्पीर से तुम्हें देखोंगी, कैसा लगा मेरा आइजिया? विलिए। पाकेट, तुम्हे तुम्हें तो अब ड़ल थैंक्स कहना पड़े थैंक्स… थैंक्स अलाए। यह वोस्त वेल्कम बाम मेगना चल जबी रास्ता साफ है यह तो भगवान का इशारा है चुरा ले उसकी सुपारी और तोड़ दे उस चुडेल का वरत फोग यह चुडेल की मुठी है या कपर सिंह का हाथ नीद में भी इतना टाइप पकड़के रखा है जैसे कोई लेकर भाग जाएगा खूलती है मुठी या दुए थपड़ अज बाएगा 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 गुए यागा यागा अब आएगा मजा, चुडेल करेंगी तीन वास्ट, और मैं, मैं बनूगी आथर्श्पक्तू. श्लोप जब मुझे बाबा की सेहत की जूट के बारे में पूछेगा, तब मैं क्या जवाब दूँगे उसे? राधा, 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 हाई काया जाला, तो मैं पूछ रहे हूं, तो लाधाय जाला है, देखो राधा, इतना मज सोचो, वरना सुभा की तरह, यही एसा कुछ नहीं, आई, राधा, मैं आपकी मेदद करो, इसमें पूछने के क्या बात है, करो नहीं आई, ऐसे तो नहीं पूछती लेकिन आपके घर में आपकी इजासत मांग कर काम करने में मज़ा आता है अच्छा, ठीक, करो मैं दब तक नाशता रगा ठी भाई तो वे, कलल दाक्षिली में बहुत मज़ा आया न? कैसे सब अपनी रूटीन जिंदगी को भूल कर, रूटीन लाइफ से ही जुड़ावा कोई ना को गाना गा रहे थे और स्वपनल दादा, उनकी आवाज तो इतनी अच्छी है, कभी सोचा ही नहीं था इतने बड़े बिस्नसमेन और ऐसा शॉप महन्य में ही नहीं आता, है ना? वैसे राथा, अगर बुरा ना मानो, तो एक सवाल कुछो? आहां, कुछो तो अपनल दादाने शादी से पहले तमें ऐसी मनाया होगा? चाय पे बुलाया है राधा, तुम्हारी देवरानी तुम्हारी खिचाय कर रहे है मैं चाय देख़ा आतू श्री आई, आपने तो चाय डाले ही नहीं? ओहो, पता नहीं मुझे भी क्या होगा आई, इस कप में श्लोप को चाय, वै देख रहा हूँ इल्व इल्व छी हाँ, चाय तुम दे आना, भरतो मैं सकती हूँ आई, मैं ये चाय श्लोग को कमरे में देखर आती हूँ हाँ, मैं भी चलती हूँ रादा, सब के लिए डाइनिंग टेबल पर नाश्ता लगा दो, मैं आप्टिव श्लोपोच आएगा अच्यो रादा मज़ा आया ना तुम्हें? अंताक्षरी के खेल में इस अंताक्षरी के खेल में मेरे इशारे चुपे थे रादा और मुझे उमीद है कि तुम बहुत समझदार हूँ तुम्हें इशारे मिल गया हूँ हां रे हां बात जिसमें प्यार तो है जहर भी है हां मैं बागवाद इसका मतलब सौक्विल का इशारे चाय में जहर मिला लिका था और ये चाय अभी अभी आर दे अवाद प्याय में आर वा प्याय था झाद तुम्हाद प्याय प्याय प्याद इवादा, इसक्यूगा अगरी दिए आई, मैं अब इस लोक को ये चाह देदे थे, वरना ठंदी हो जाएगी हाँ, देदो अब मैं मना करूँगी, तो तुम मानोगी तुमी, है लो? जाओ, देदो देदो कोई गर्म-चाई की प्याली हो कुई उसको पिलाने वाली हो पी जाए तो हूँ अरे राधा तो तो में तो मैंने देखा ही नहीं है तुम को अपहा है मैंने आर्थी को जरूर देखा है चाय का प्याला श्लोक की कमरे में ले जाते हैं कि मैंने तो अपना काम कर दिया रहा है अगर श्लोक को कुछ हो गया ना सुपनिल मैं तुम्हें नहीं चोगी रिलाक्स मुझे तुम्हें छोडने की जरूरत नहीं और मैं कहीं भागा भी नहीं जाना तुम्हारे पास तेकिन अभी श्लोक को बचा तुम्हें कि मैंने श्लोक के लिए क्या मस्त जहर वाली चाय बेजी इससे पहले के श्लोक वो जहर वाली चाय पीजाए तुम्हार अगओ अगो श्लोक, तुम्हारे गर्मा करम चाय बस थोड़ी देर आरतियों यह खादम करलों तुम्हारे तुम्हारे श्लोक, चाय थंड़ी हो जाएकि पीलों ना? झाल झाल झाल